प्रादी को गिरफतार करने पहुचे स्टीएफ की टीम को ग्रामिनों ने जम कर पीट दिया आपको बतादे कि यह पूरा मामला बेगुसराई के गठपुड़ा का है जहां सिवल कोट में स्टीएफ की टीम पहुचे थी उन्हें अपरादी को चुप चाप गिरफतार करना था जुसके बाद ग्रामिनों ने उनके पास हतियार देखा और एक ना सुनी उनकी और उनकी जम कर खुटाई कर दी जुसके बाद स्टीएफ के जवान ये कहते रहे गए कि वो पुलस वाले हैं लेकिन गाउवालों ने उनकी एक भी नहीं सुनी काफी माणने पीटने के बाद गाउवालों ने पुलस को जब फोन किया तो पुलस ने मौके पर पहुचकर जवानों को पहचाना और उन्हें इलाज के लिए अस्पताल में भरती कराया जिसके बाद स्टीफ के जवान बुरे तरीके से घायल हो गए हैं अस्पताल में उनका इलाज चल रहा है क्या कुछ जानकारी निकल कर सामने आई है पहले हम आपको वो बताते हैं बता दे चले कि बेगो सराय के गड़पूरा में अपराधी को पकड़ने के लिए सिविल ड्रेस में छापे मारी करने पहुची स्टीफ के जवानों की ग्रामिडों ने जम कर पिटाई कर दी पुलिस कर्मी खुद को स्टीफ बताते रहे लेकिन किसी ने उनकी एक न सुनी मार पीच के बाद ग्रामिडों ने पुलिस को सूचना दी सूचना पर पहुचे पुलिस ने गायलों को अस्पताल में भढ़ती कराया ग्रामिडों ने बताया कि बाइक से दो लोग हतियार लेकर आये थे लोगों ने उन्हें बदमाश समझ कर पीट दिया लगतार बिहार में बेखौफ अपराधियों का कहर परपता जा रहा है जिसे लोग दश्रत के महौल में जी रही है लोगों में काफी डरा सहमा हुआ सा महौल है जिसके बाद बेखौसराय के अगर खासकर तोर पर बात की जाए तो बिहार में बेखौसराय में बीते साल सेप्टेंबर के महिने में सबसे बड़ी अपराधियों घटा घटी थी जा दिन दहारे 11 लोगों पर ताबर तोर गोल पर दिया चलाए गई थी जिसके बाद एक के बाद एक बिहार से कई तरह के अपराधिक मामले निकल कर सामने आये लेकिन बेखौसराय के इस मामले ने लोगों का दिल दहला कर रख दिया तो और सिर्फ बिहार ही नहीं पूरे देश भर में इसकी चर्चा हुई थी और इतन के जवान अपराधी को पकड़ने के लिए गड़ पूरा पहुचे किसे बादमाश समझ लिया चुके उनके हाथ में हत्यार था तो गाउंवालों ने उनकी एक नहीं सुनी और सबने मिलकर स्टियफ के जवान को ही कूट डाला ये दर्शाता है कि लोगों में कितना दर्शत है लोग कितने डरे सहमें होए हैं कि वो बदमाशों को जहां भी देख रहे हैं आक्शन में नज़र आ रहे हैं हलाकि इस तरह की घटनाओं पर सरकार पूरी तरीके से रोक लगाने की कोशिश करी है विधी विवस्ता और बिहार की प्रसार्शन हर तरीके से जुटे हुई ह है इसे ठीक करने की बिहार में विधी विवस्ता सापत करने की लेकिर आए दिन तरतर की घटनाए चाहे वो लूट पाट की हो हत्या की हो या पर गोली बारी की हो बिहार के विवन जिलों से आती रहती है और अब बेगु सरह से स्टेफ के जवानों को पीट देने का मामला स ही गाओ वालों में उल्जन पैदा हो गई और पहले गाओ वालों ने ने जम कर कूटा उसके बाद पुलिस को सूचना दी जिसके बाद पुलिस ने बचाये और अस्पदाल में भड़ती कराया जहां इनका इलाज चल रहा है व्लाग की लिए इस खबर में अतना ही है और बुकले मास अथ बनी रहे न्यूस फॉर नेशन में नमस्का